नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है चरणप्रीत, आप देख रहे हैं Automation Training Hindi. आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि HMI की जो हमारी स्क्रीन रहती है, HMI जो हमारी रहती है, उसके अंदर हम अलार्म कैसे जनरेट करते हैं। देखिए, अलार्म बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है HMI के अंदर डिस्प्ले करना कि हमने PLC के अंदर एक प्रोग्राम बना दिया और उस प्रोग्राम के अंदर कुछ प्रॉब्लम आ रही है या कुछ मशीन से रिलेटेड हमें कंडीशन कोई शो करनी है, तो वो हम अलार्म अलार्म की सहायता से अपनी HMI पे डिस्प्ले कर सकते हैं। जिससे क्या फ़ायदा होता है, जिससे कि जो यूज़र होता है वो ईजिली इंटरफेस कर पाता है मशीन को और वो समझ पाता है कि मशीन की अभी क्या कंडीशन है और वो उसके अकॉर्डिंग फिर मशीन को ऑपरेट करता है और अपने जो एक्शन है उनको डिसाइड करता है। तो बेसिकली अलार्म होता है, अलार्म का मतलब होता है कि कुछ आपका, आपको ध्यान देना है वहाँ पे, उस चीज़ के लिए हमें अलार्म जनरेट करना है कि आपका कुछ एबनॉर्मल कंडीशन होने वाली है या हो चुकी है, तो हमें एक अलार्म जनरेट करना है। तो हम इसलिए मित्सुबिशी की जो HMI है उसके अंदर अलार्म कैसे बनाते हैं इसको आज थोड़ा सा देखेंगे। तो देखिए, अलार्म डिज़ाइन करने के लिए, अलार्म की स्क्रीन डिज़ाइन करने के लिए HMI में दो चीज़ें होती हैं अलार्म के लिए। एक होता है अलार्म को डिस्प्ले कराना और दूसरा होता है उस अलार्म से रिलेटेड सेटिंग करना कि कब क्या मैसेज डिस्प्ले होगा, कब आपको रीसेट होगा अलार्म, कब कैसे क्या होगा, हिस्टोरिकल दिखाना है, कैसे क्या दिखाना है। तो दो चीज़ें हैं, एक तो चीज़ है कि यहाँ पे डिस्प्ले कराना और दूसरा है उस जो डिस्प्ले करा रहा हूँ चीज़ें उसकी सेटिंग करना। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे जो डिस्प्ले हम कराते हैं अलार्म को, उसको हमें कहाँ से दिखाना है जाके। तो सबसे पहले मैं ऑब्जेक्ट पे चला जाऊंगा, यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट पे जाऊंगा और उसके बाद ऑब्जेक्ट में आप जाके देखोगे अलार्म डिस्प्ले का एक ऑप्शन है। तो यहाँ पे मैं अलार्म डिस्प्ले में चला जाऊंगा, अलार्म डिस्प्ले यूजर, इसको मैं सेलेक्ट करूंगा। यूजर को क्यों सेलेक्ट करूंगा? क्योंकि ये यूजर के लिए अलार्म बनाए जाने बनाऊंगा, जो भी यूज करने वाला बंदा होगा मशीन को, उसके लिए मैं जो अलार्म बनाऊंगा, तो इसलिए इसको यूजर अलार्म पे हमें क्लिक करना है, यूजर अलार्म को हमें सेलेक्ट कर लेना है। उसको सेलेक्ट करने के बाद हमें यहाँ स्क्रीन पे ऐसे ड्रा कर देना है। स्क्रीन पे जैसे ही मैं ड्रॉ करूंगा तो मेरे पास ये एक स्क्रीन बन जाएगी। यहाँ पे इसमें देखिए बाय डिफॉल्ट अपने आप लिखा रहा है अक्कड़, कमेंट, रीसेट, चेक और नीचे cursor over, cursor off, up down, check, एक ये विंडो बन चुकी है। ये विंडो, ये जो बटन है, इस इसके अंदर जो ये टेबल बनी है, इस टेबल को ऑपरेट करने के लिए बटन बने हैं। तो इनके साइज को हम यहाँ से बड़ा छोटा कर सकते हैं, इसको पूरी स्क्रीन पे हम सेट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, जैसे भी आपको चाहिए, छोटा चाहिए छोटा, बड़ा चाहिए बड़ा, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है, जो भी आपको अच्छा लगता है वैसे आप इसको विंडो को सेट कर सकते हो। मैंने अभी इस विंडो को यहाँ पे सेट कर दिया है। दूसरी बची है टेबल। अब देखिए मैंने इस विंडो को तो यहाँ से ड्रैग करके सेट कर दिया, बट इस टेबल को आप नहीं सेट कर पाओगे। अगर मैं इस टेबल को यहाँ से बड़ा करने की कोशिश करता हूँ तो ये बड़ा नहीं होगा, ये एक नई विंडो ओपन हो जा रही है। मैं जैसे ही इसको इधर उधर करने की कोशिश करता हूँ तो यहाँ पे एक विंडो ओपन हो जाएगी, इसमें कुछ भी हम छेड़छाड़ नहीं कर पाएंगे। इस टेबल के अंदर अगर हमें छेड़छाड़ करनी है, इसके साइज को बड़ा करना है, इसमें जो रो है उनको छोटा करना है और ये जो इसके अंदर पैरामीटर दिखाई दे रहे हैं इनको सेट करना है, इसके लिए हमें इसकी फर्दर सेटिंग करनी पड़ेगी। तो उस वो सेटिंग कैसे होगी, सबसे पहले इस डिस्प्ले की सेटिंग देखते हैं, फिर इस डिस्प्ले के अंदर जो अलार्म दिखाई जाएंगे फिर उनकी सेटिंग देखेंगे। तो इस डिस्प्ले को सेट करने के लिए इस पर आप डबल क्लिक कर दीजिए। डबल क्लिक करोगे तो आपके पास अलार्म डिस्प्ले यूजर की एक ये विंडो ओपन हो जाएगी।
ठीक है, इस विंडो के अंदर आप देखिए अलार्म आईडी वन, इसमें क्या बनती है हमारी अलार्म आईडी बनती है। हम अलग अलग अलार्म आईडी बना सकते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव। तो अभी हम एक ही अलार्म आईडी जनरेट कर रहे हैं। बेसिकली एक मशीन में एक ही अलार्म आईडी रखते हैं क्योंकि उसके अंदर एक ही प्रोग्राम चल रहा होता है। अगर मल्टीपल चीजें एक PLC के साथ आपकी जुड़ी हैं तो आप अलग अलग अलार्म आईडी create कर सकते हो। नहीं, एक मशीन में आप एक ही अलार्म आईडी रखो तो वो यूजर के लिए भी ईजी रहता है, प्रोग्रामर के लिए भी ईजी रहता है, और जो कोई बंदा बाद में काम करेगा उसके लिए भी समझने में ईजी रहता है। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा समझ लेते हैं। देखिए अलार्म आईडी वन है, इसको वन ही रहने देना है हमें। उसके बाद फिक्स और डिवाइस हमें इसको फिक्स ही रखना है, इसको नहीं छेड़ना है इस सेटिंग को। उसके बाद नंबर ऑफ डिस्प्ले रो, ये बता रहा है कि जो अभी ये टेबल थी इसके अंदर कितनी डिस्प्ले आपको रो, कितनी कितनी रो डिस्प्ले करवानी है। अब यहाँ पे 10 है तो यहाँ पे 10 रो है, मैं इसको बढ़ा दूंगा तो यहाँ पे देखिए रो बढ़ती चली जाएंगी। तो आप अपनी सेटिंग के अकॉर्डिंग कितनी भी रो यहाँ पे डिस्प्ले करा सकते हो। ठीक है, अभी मैंने यहाँ पे बीस रो कर दिया तो यहाँ पे आपको ये बीस रो दिखाई देंगी। अब उसके बाद ये तो होगी रो कि कितनी रो दिखाना है। डिस्प्ले स्टार्ट रो, इसको भी फिक्स रखना है। डिस्प्ले टारगेट ऑल अलार्म आपको यहाँ पे सेट करना है कि जितने भी अलार्म आप दिखाना चाहते हो वो सारे के सारे अलार्म यहाँ पे दिखे। जनरेटिंग अलार्म पे कर दोगे तो जो जनरेटिंग अलार्म है सिर्फ वही दिखाई देंगे, बट बाय डिफॉल्ट हम अलार्म डिस्प्ले कराने के लिए जो बाय डिफॉल्ट सेटिंग आती है इन्हीं को रखते हैं। डिस्प्ले टारगेट में अलार्म, अलार्म को आपको रखना है, ऑल अलार्म को रखना है। ठीक है, डिस्प्ले टाइप को भी फिक्स रखना है, इनिशियल हैचरी इसको बेसिक और टच मोड सिलेक्शन, ये सारी चीजें जो बाय डिफॉल्ट आ रही हैं यही रखना है, आपको नहीं छेड़ना। उसके बाद इसको ओके कर देना है। इसको जैसे ही आप ओके कर दोगे तो आपने जो यहाँ पे रो create की थी वो रो आप दिखाई दे, देखो तो यहाँ पे 20 रो अभी बन चुके हैं। तो इस तरीके से ये आपकी डिस्प्ले यहाँ पे create हो चुकी है। अब इसके आगे फर्दर सेटिंग देखते हैं कि हमने इसको रो वाइज तो सेट कर लिया, अब मेरे को ऐसे भी सेट करना है इसको कि ये जो लाइन है पूरे के पूरे पेज पे मेरी दिखाई दे। अभी देखिए आप छोटी छोटी लाइन दिखाई दे रही है, तो मैं इसको पूरे पेज पे सेट करना चाहता हूं। तो इसके लिए मैं क्या करूंगा, इस पे यहाँ पे फिर से डबल क्लिक करूंगा। डबल क्लिक करने के बाद मैं जाऊंगा डिस्प्ले में, और डिस्प्ले में आप देखिए यहाँ पे कुछ सेटिंग है आपकी। यहाँ पे क्या सेटिंग है कि जो आपको अलार्म है वो कौन से कौन से शो करने हैं। आपको सिर्फ अक्कड़ शो करने हैं, उससे रिलेटेड जो कोई कमेंट है, जैसे अभी यहाँ पे आप कमेंट देख रहे होगे मशीन नोट होम इमरजेंसी ये लिखा आ रहा है, ये शो करने हैं। स्टेटस आपको शो करना है, रिस्टोर्ड आपको जो हो चुके हैं उसका स्टेटस शो करना है, जो अलार्म आपके चेक हो चुके हैं कि आपने चेक कर लिया है वो शो करना है, फ्रिक्वेंसी आप दिखाना चाहते हो, क्यूमुलेटिव टाइम आप दिखाना चाहते हो, तो जितनी भी चीजें आप यहाँ पे दिखाना चाहते हो वो सारी आप सिलेक्ट कर लोगे यहाँ से। आप जितनी चीजें सिलेक्ट कर लोगे उतना यहाँ पे बढ़ता चला जाएगा। देखिए मैंने स्टेटस को यहाँ से सिलेक्ट किया तो यहाँ पे स्टेटस का ऑप्शन आ चुका है। ठीक है, तो जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है, आप फ्रीक्वेंसी दिखाना चाहते हो कि कितनी बार अलार्म रिपीट हुआ, तो देखिए फ्रीक्वेंसी का यहाँ पे एक और कॉलम आ चुका है, इसको मैं अनक्लिक कर दूंगा तो यहाँ से गायब हो जाएगा। तो आप जो भी चीज दिखाना चाहते हो, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है, वो सारी चीजें आप यहां से ले लो और अपना सेट कर लो। दूसरा, अब इसको, इसके लाइन को मेरे को ऐसे बढ़ाना है, इस साइज को ऐसे बढ़ाना है मेरे को रो को, तो अब इसके लिए यहाँ पे देखिए जो ये डिजिट दे रखा है उससे आप बढ़ा सकते हो। सबसे पहले अक्कड़ की डिजिट है ये, ये वाली आपको कितनी चाहिए डिजिट वो आपकी यहाँ से सेट होगी। अगर मैं देखिए इस अभी चौदह था, अभी इसको मैं दस सेट कर देता हूँ तो यहाँ पे ये जो है डिजिट आपकी कम हो जाएँगी, ठीक है। जैसे जैसे आप जो जो डिजिट को सेट करते चले जाओगे वैसे वैसे कम हो जाएगी। ये मिनिमम चौदह ही सेट होगी, क्योंकि ये जो डेट और टाइम का फॉर्मेट मैंने सेलेक्ट कर रखा है इसके अंदर मिनिमम चौदह चौदह डिजिट आती है इस फॉर्मेट के अंदर, तो ये चौदह से नीचे नहीं जाएगा। जो अगला कमेंट वाला है उसकी आपकी सेटिंग हो जाएगी। अभी कमेंट देखिए दस था, तो मैं कमेंट को जैसे ही सिलेक्ट करूंगा, मैं कमेंट को यहाँ पे साठ कर देता हूँ। मैं कमेंट को कितना कर देता हूँ, साठ कर देता हूँ। देखिए मैंने जैसे ही साठ किया तो ये जो कमेंट वाली लाइन है ये बड़ी हो चुकी है। डेट और टाइम के केस में चौदह ही आएगा, ये थोड़ी ज़्यादा बड़ी हो गई है, पेज से बाहर जा रही है यहाँ पे, तो मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ। फिर से डिस्प्ले में जाऊँगा, साठ के बाद मैं इसको पचास कर देता हूँ इसका साइज, तो पचास पे देखिए पूरा सेट आ जाएगा। हाँ अब ये सही है, ठीक है। और भी आप अपने अकॉर्डिंग फाइन सेटिंग कर सकते हो कि पूरा प्रॉपर आपके पेज पे आए। तो अभी मैंने यहाँ पे उसमें चार चीज़ें सेलेक्ट करी थी, तो मेरे पास यहाँ पे चार चीज़ें ही आ रही हैं। अकड़ कि किस टाइम अकड़ हुआ, डेट और टाइम, कमेंट उसमें क्या अलार्म है वो कमेंट के अंदर आएगा, ठीक है, रीसेट किस टाइम हुआ, चेक किस टाइम हुआ और उसका स्टेटस क्या है। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पे दिखाई देंगी अलार्म की। तो अब ये तो हो गया डिस्प्ले का कि आपको दिखाना क्या है डिस्प्ले के अंदर। ये सिर्फ डिस्प्ले की सेटिंग है और कुछ नहीं है, ठीक है, कि इस चीज के अंदर आपको क्या दिखाना है। अब इसमें क्या दिखेगा उसकी सेटिंग कहाँ होगी, उसकी सेटिंग होगी आपकी यहाँ पे। ये जो आपको अलार्म दिखाई दे रहा है इस पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए आपके पास लिखा आएगा अलार्म कॉमन सेटिंग, ठीक है। तो इस पे आपको क्लिक करना है। अलार्म कॉमन सेटिंग पे आप नहीं, अलार्म कॉमन सेटिंग पे आपका क्लिक नहीं होगा, यूजर अलार्म ऑब्जर्वेशन में आपको जाना है, सॉरी अलार्म कॉमन सेटिंग पे आपने नहीं जाना, आपको जाना है यूजर अलार्म ऑब्जर्वेशन, जो ये दूसरे वाला है, क्योंकि हम यूजर के लिए अलार्म यहाँ पे बना रहे हैं। ये स्क्रीन हमने जो बनाई थी यूजर के लिए बनाई थी, तो हमें जाना है यूजर अलार्म ऑब्जर्वेशन। जो अलार्म कॉमन सेटिंग है उसमें कुछ भी नहीं होगा, उसमें हमें नहीं जाना है, हमें जाना है यूजर अलार्म ऑब्जर्वेशन। इसमें तो जो वन, ये देखिए जो वन दिखाई दे रहा है, ये वही वन है जो हमने अलार्म के लिए आईडी create की थी ना, अलार्म आईडी वन रखी थी हमने, तो ये वही अलार्म आईडी है। आप और अलार्म आईडी create करोगे तो यहाँ पे और अलार्म आईडी आती चली जाएंगी आपकी। इस पे क्लिक कर देना है हमें। इस पे आप जैसे ही डबल क्लिक करोगे तो आपके सामने यूजर अलार्म ऑब्जर्वेशन की एक नई विंडो ओपन हो जाएगी। अब देखिए अलार्म आईडी वन आ रही है, यहाँ पे हमने अलार्म आईडी वन को ही सेट करना है। यहाँ पे आप अपना नेम लिख सकते हो, आप यहाँ पे जो भी नाम लिखोगे आपका नाम आ जाएगा। मैं यहाँ पे अलार्म ही लिख देता हूं तो वहां पे मेरा जो नाम है वो नाम सेट हो जाएगा, आप नाम भी इसके अंदर सेट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आप देखिए कलेक्शन मोड, आप क्या दिखाना चाहते हो अलार्म के अंदर, हिस्टोरिकल कि आपके जो पीछे अलार्म आए थे उनकी हिस्ट्री भी दिखाना चाहते हो, क्यूमुलेटिव दिखाना चाहते हो, ओनली करंट अलार्म दिखाना चाहते हो कि सिर्फ जो अभी करंट अलार्म आ रहा है मैं वही दिखाना चाहता हूं, तो आप ओनली करंट अलार्म सेलेक्ट कर लीजिए। हिस्टोरिकल दिखाना चाहते हो पूरा तो हिस्टोरिकल सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए जैसे ही ओनली करंट अलार्म सेलेक्ट कर रहा हूं तो नीचे वाले सारे ऑप्शन गायब हो जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि सिर्फ करंट दिखेगा, कहीं पे भी स्टोरेज वगैरह का कुछ काम नहीं रहने वाला, ठीक है। हिस्टोरिकल को क्लिक करूंगा तो हिस्टोरिकल में फिर नीचे ऑप्शन आ रहे हैं कि कितने अलार्म आप स्टोर करना चाहते हो, कितना क्या आप करना चाहते हो, तो वो बफर मेमोरी के अंदर इसकी स्टोर होंगे, बफरिंग के अंदर। तो स्टोर पांच करना चाहते हो, दस करना चाहते हो, जो भी करना चाहते हो आप अपनी सेटिंग यहां से कर सकते हो, यहां से कम ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पे है कि अलार्म आपको दिखाने किस फॉर्म में है, हिस्टोरिकल दिखाने हैं, सिर्फ करंट दिखाने हैं, वो सेटिंग आपकी यहां से होगी। उसके बाद आगे जाएंगे डिवाइस के अंदर। अब यहां पे मेन सेटिंग होगी।
यहाँ पे हमें सेट करना है उन डिवाइसेस को। डिवाइसेस का मतलब है वो वो मेमोरी बिट कि जो आपने PLC प्रोग्राम के अंदर बना रखे हैं अलार्म को जनरेट करने के लिए, ठीक है। वो मेमोरी बिट आप यहाँ पे लिखोगे। अभी मैं आपको PLC प्रोग्राम दिखाता हूँ एक, जिसके अंदर मैंने अलार्म को create कर रखा है, ये बिटें बना रखी है। ये मैंने एक प्रोग्राम बना रखा है, देखिए PLC का, इसके अंदर मैंने ये चार बिटें बनाई हैं, एम तीन सौ, एम तीन सौ एक, एम तीन सौ दो, तीन सौ तीन, तीन सौ चार। आप अपने प्रोग्राम में अलार्म के अकॉर्डिंग कोई भी बिट सेट कर लोगे कि जब ये कंडीशन आती है तो मेरे को ये अलार्म शो करना है और उस टाइम पे ये मेमोरी बिट ऑन हो जाएगी। अब यहाँ पे सिमुलेट करने के लिए मैंने सिर्फ ये बिटें बना रखी हैं, तो मैं यहाँ पे एम तीन सौ, एम तीन सौ एक, तीन सौ दो, तीन सौ तीन, तीन सौ चार डाल दिए हैं। अब यहाँ पे डालने के लिए सीधा सिंपल सा है, ठीक है। मैं यहाँ पे एम तीन सौ लिखूंगा और यहाँ पे मैं डाल दूंगा और अपने आप आगे सारा एम तीन सौ, तीन सौ एक, तीन सौ दो, तीन सौ तीन, तीन सौ चार सारी फिल हो जाएंगी। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि अपने आप क्यों फिल हुई? क्योंकि यहाँ पे जो डिवाइस सेटिंग दिखाई दे रहा है आपको, ये जो डिवाइस सेटिंग मैंने कंटिन्यूस कर रखा है। अगर मैं इसको रैंडम कर दूंगा तो यहाँ पे ये तीन सौ एक, तीन सौ दो, तीन सौ तीन नहीं आएगा। अगर मैं इसको कंटिन्यूस कर दूंगा तो आप जैसे ही एम तीन सौ डालोगे तो यहाँ पे मेरा अपने आप एम तीन सौ एक, तीन सौ दो, तीन सौ दो, तीन सौ तीन, तीन सौ चार आ जाएगा। अभी अलार्म पॉइंट को बढ़ाना चाहते हो तो यहाँ पे अलार्म पॉइंट है कि और मेमोरी बिट दिखाना चाहता हूं मैं, मैं यहाँ पे दस कर देता हूं। ये मैंने यहाँ पे दस कर दिया। जैसे ही आप एंटर करोगे तो स्क्रीन एक बार बंद होगी, कुछ भी सेटिंग चेंज करोगे उसको दोबारा से ओपन किया और डिवाइस में आ गया। तो देखिए अभी मैंने दस कर दिया, दस किया तो इसने तीन सौ, तीन सौ एक, तीन सौ दो, तीन सौ तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ तक ऑटोमेटिक ले गया। क्यों ले गया? क्योंकि यहाँ पे डिवाइस सेटिंग क्या कर रखी है, कंटिन्यूअस कर रखी है। अगर इस डिवाइस सेटिंग को रैंडम कर दूंगा, अब देखिए मैंने पहले डिवाइस सेटिंग कंटिन्यूस किया था और अलार्म पॉइंट्स को बढ़ाया था तो अपने आप इसने अगली सीरीज उठा ली थी कंटिन्यूस वाली उसकी। अब मैं डिवाइस सेटिंग रैंडम किया और इस डिवाइस सेट इसको अलार्म पॉइंट्स को मैं चेंज करता हूं, पंद्रह करता हूं। अब देखिए वो आगे नहीं उठाएगा। अब मैं डिवाइस में गया, अब देखिए ये ग्यारह, बारह, तेरह खाली पड़ा है, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह खाली पड़ा है। तो आप इस सीरीज के अलावा भी कोई आपने अगर मेमोरी बिट बनाई है तो आप यहाँ पे डाल सकते हो। जैसे मैं एम आठ सौ अगर मैं बनाता हूँ तो आप यहाँ पे एम आठ सौ डाल दो कि मेरा कोई अलार्म एम आठ सौ से आएगा, ठीक है। ऐसी अगर कोई दूसरी बिट है एम, एम आठ सौ दस मैं आठ सौ अस्सी डालना चाहता हूँ, आठ सौ अस्सी से कोई अलार्म बनाया तो वो आप यहाँ पे डाल सकते हो। तो आपको अगर कंटिन्यूस अलार्म बिट बना रखी है आपने, आपने ऐसा कर रखा है कि सारी की सारी जो अलार्म बिट है आपकी वो एक ही सीरीज में आ रही है। जैसे एम तीन सौ से आपने सारी अलार्म बिट बना ली, तीन सौ, तीन सौ एक, तीन सौ दो, तीन सौ तीन, तो यहाँ पे आप डिवाइस सेटिंग कंटिन्यू करके एक बार में सारी बिट को सेट कर सकते हो। अगर आपकी अलार्म की बिट प्रोग्राम के अंदर अलग अलग है, आपकी कोई बिट है एम पाँच सौ, दूसरी बिट आपकी एम सात सौ, तीसरी है एम पाँच सौ दो, चौथी है एम चार सौ तीन, तो फिर आप इस सेटिंग को यहाँ पर रैंडम करोगे और मैनुअली इसके अंदर अपनी सारी की सारी जो बिट है उसको सेट करोगे, ठीक है। जैसे अभी मेरी एम तीन सौ तक तो कंटिन्यूस में अपने आप आ गई थी, रैंडम किया तो फिर मैंने एम आठ सौ और एम आठ सौ अस्सी को सेट किया तो ये सेट होगी। तो इस तरीके से यहाँ पे मेरे को वो डिवाइसेस लिख देने हैं जिसके थ्रू मेरा अलार्म आएगा। अब यहाँ पे लिखना है कमेंट इसके सामने कि मान लीजिए एम तीन सौ आपका होम के लिए है तो आपकी होम की कंडीशन पूरी नहीं है तो आप यहाँ पे दिखाओगे मशीन नोट होम लिख दोगे।
एम तीन सौ एक आपका इमरजेंसी के लिए है, मैंने इमरजेंसी बना दिया। एम तीन सौ दो कोई सेंसर के लिए है, मैंने चेक सेंसर लिख दिया। एम तीन सौ तीन आपका alarm साइकिल स्टार्ट के लिए कुछ भी आप वो बना सकते हो। एम चार सौ, अब जैसे ये एम तीन सौ चार है, इसमें मेरे को कोई कमेंट डालना है तो मैं कैसे डालूंगा, यहाँ पे गया मैं, इस पर क्लिक करूंगा इस बॉक्स में, और ये जो एडिट वाला ऑप्शन आया है इस पर क्लिक कर दूंगा। इस पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पे मैं अपना कमेंट डाल दूंगा, जो भी मेरा कमेंट है, ठीक है। मैं डालना चाहता हूँ चेक कुछ भी, जो भी आपको आपकी कंडीशन आप बनाना चाहते हो, check X Y, X Y को चेक कर लो, जो भी आपकी कंडीशन है उसको ओके करोगे तो यहाँ पे कमेंट आ जाएगा। तो ये आपकी कमेंट की सेटिंग हो गई है कि जो भी आप कमेंट यहाँ पे लिखोगे वो alarm में आपके इस मेमोरी बिट के थ्रू डिस्प्ले होंगे उस वाले डिस्प्ले पे जाके, ठीक है। फाइल सेव का ऑप्शन है, अगर आप alarm का लॉग सेव करना चाहते हो उस पर क्लिक कर दोगे तो जिस भी आप में शो करना चाहते हो, एसडी कार्ड में शो करना चाहते हो, बिल्ट इन मेमोरी में शो करना चाहते हो, जो भी आप ऑप्शन सेलेक्ट कर लोगे वहां पे आपकी हिस्ट्री सेव हो जाएगी, ठीक है। ये फोल्डर बनेगा आपका, अगर आप एसडी कार्ड में सेव करते हो ये आपका फाइल का नेम होगा। जनरली हम इसको सेव नहीं करते, अगर आपको फिर भी alarm की हिस्ट्री अपने HMI में सेव करनी है तो आप एसडी कार्ड या HMI की मेमोरी में सेव कर सकते हो। तो ये हमारी सेटिंग इतनी है, यहाँ पे ये सेटिंग हो चुकी है। अब इसको ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद एक ऑप्शन आएगा, इसको यस कर दिया। अब यहाँ पे ये सारा कुछ आपका सेट है, ठीक है। जो आपने कमेंट डाले थे वो बाय डिफॉल्ट अपने आप आ जाएंगे। यहाँ पे आपको ये सेट कुछ भी चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि सर लिखा था वहां पे, यहाँ पे कैसे आ गया। ये alarm आईडी वन की डिस्प्ले है, हमने वो alarm आईडी वन में सेटिंग करी है जाके, तो जो सेटिंग है वही यहाँ पे डिस्प्ले होगी आपकी। <coughs> सॉरी, तो अब ये सब कुछ रेडी है, इसको एक बार सिमुलेट करके देखते हैं। मैं इसको प्रोग्राम को चलाता हूँ। <clears throat> ये HMI को मैंने सिमुलेट किया है प्रोग्राम को। अगर आपको ये चीज़ नहीं आती तो मैं एक video बना दूंगा इसके लिए कि कैसे प्रोग्राम सिमुलेट करते हैं, चेक करते हैं, बिना HMI के भी कैसे हम PLC को सीख सकते हैं, HMI को सीख सकते हैं अगर हमारे पास फिजिकली HMI या PLC नहीं है। तो अभी ये मेरा सिमुलेशन रन कर रहा है। अभी देखिए ये alarm वाली स्क्रीन है, मेरी दो स्क्रीन बनी हुई थी एस HMI में, तो ये पहली स्क्रीन आई है, स्क्रीन डेटा लॉगिंग के लिए थी। ये दूसरी स्क्रीन पे मैंने alarm बना रखा है, तो यहाँ पे देखिए ये alarm आ चुका है। अभी देखिए कोई भी alarm अक्कर नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे कुछ भी स्टेटस दिखाई नहीं दे रहा। अब मैं अपने PLC प्रोग्राम में जाता हूँ, तो मैंने मेमोरी बिट कौन से लिए थे, एम तीन सौ की सीरीज के सामने आपको लिया था, मैंने दिखाया था। तो मैं यहाँ पे एम तीन सौ, एम तीन सौ एक को इनको सेट कर देता हूँ, ठीक है। और फिर इस प्रोग्राम को चेक करता हूँ। देखिए आके मैंने एम तीन सौ से इमरजेंसी प्रेस लिखा था एम तीन सौ के सामने, एम तीन सौ एक के सामने मशीन नोट होम लिखा था, तो वो आ चुका है। यहाँ पे स्टेटस के अंदर क्या लिखा आ रहा है, अक्कर लिखा आ रहा है। चेक अभी तक नहीं किया, रीसेट अभी तक नहीं किया, तो यहाँ पे भी कुछ नहीं आ रहा। अब इस कर्सर का क्या मतलब है, अब देखिए आप इस कर्सर को सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पे alarm सेट सिलेक्ट हो जाएगा आपका। आप कर्सर पे कर्सर को ऑन कर दोगे तो ये जो alarm है आपका सिलेक्ट हो जाएगा। इसको अप डाउन करोगे यहाँ से तो ये कर्सर आपका अप डाउन होगा कि आप किस alarm को सेट करना चाहते, रीसेट करना चाहते हो, किसको चेक करना चाहते हो। अभी मान लीजिए ये alarm है, मैं इस, इस alarm पे कर्सर को रखूंगा और इसको चेक कर दूंगा तो यहाँ पे चेक का स्टेटस आ गया। देखिए कि हाँ ये alarm को आपने चेक कर लिया है। और अगर इसको रीसेट कर दूंगा तो यहाँ पे रीसेट का स्टेटस आ जाएगा।
अब ये रीसेट तब होगा जब आप इसको PLC प्रोग्राम में रीसेट कर दोगे। देखिए यहाँ से तो रीसेट कर दिया, बट ये PLC के अंदर फिर भी कंडीशन ट्रू थी तो इमरजेंसी प्रेस फिर से आ गया है। अब अगर मेरे को इस अलार्म को हटाना है तो मैं इस कंडीशन को PLC के अंदर ऑफ कर देता हूं। अब देखिए, अब मैं अगर इसको रीसेट करूंगा इमरजेंसी प्रेस वाले अलार्म को, पहले मैं चेक करता हूं। जैसे मैंने चेक किया तो यहाँ पे चेक का स्टेटस आएगा, ठीक है। अब मैं इसको रीसेट करूंगा तो ये अलार्म आपका रीसेट हो जाएगा और ये आपका फिर से आपका रिपीट नहीं होगा। इसको अप करना पड़ेगा क्योंकि रीसेट वाले को मैंने कर रखा है। अभी करंट अलार्म ये है, मैंने इस करंट अलार्म को चेक किया तो देखिए चेक का स्टेटस आ गया। उसके बाद मैंने रीसेट किया और यहाँ पे ये रीसेट हो जाएगा आपका। रीसेट होने के बाद ये अब दोबारा अलार्म नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि ये इसकी जो कंडीशन थी PLC के अंदर वो रीसेट हो चुकी है। अब ये अलार्म हमारा रिपीट नहीं होगा। PLC के अंदर वो कंडीशन रीसेट होनी चाहिए। अगर PLC के अंदर वो कंडीशन रीसेट नहीं होगी तो यहाँ पे अलार्म दोबारा से आते रहेंगे। हमें उस कंडीशन को चेक करना है कि किसकी वजह से हमारा ये अलार्म आ रहा है। तो इस तरीके से हम अलार्म को अपने को सेट कर सकते हैं, ठीक है। मशीन के अंदर दिखा सकते हैं, डिस्प्ले कर सकते हैं। जो भी आप रीसेट चेक यहाँ से करोगे, चेक ऑल कर दोगे तो आपका चेक ऑल हो जाएगा। तो सारी चीज़ें आपकी अलार्म की डिस्प्ले की इस तरीके से काम करती हैं। I hope आपको समझ में आया होगा। Video अच्छी लगे तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और Video को लाइक कीजिए। Thank you.